सूरज आग उगल रहा है, गर्मी का मौसम आते ही धर्ती वासियों के मूँ से यही लाइन सुनने को मिलती है, क्योंकि इस दोरान शरीर को जुलसा देने वाले तापमान का सामना करना पड़ता है, सूर्य हमारी धर्ती से लगभग 150 मिलियन किलोमीटर की दूरी पर इस्थित ह लेकिन फिर भी हमें रोज उसके गर्म तापमान का एसास होता है, जबकि अंतरिक्ष में सूरी के होने के बावजूद भी वहां का तापमान ठंडा कैसे रहता है, यानि अगर सूरी इतना गर्म है, तो इस पेस इतना ठंडा कैसे है, अगर आप भी इस सावाल का जवाब ज लाना चाते हैं, तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, सूरी की गर्मी, सूरी की रोशनी को हमारी धर्ती तक पहुँचने में 8 मिनट 20 सेकंड का समय लगता है, जो पेड पौधो समित इंसान के जीवन के लिए बेहत जरूरी है, लेकिन जहां एक तरफ सूरी की र गर्मी में कुछ देर बाहर खड़ा हो जाए, तो हीट स्ट्रॉक की वज़े से उसकी मौत हो जाएगी, गर्मी के मौसम में भारत समित एशियाई देशों को जुलसा देने वाले तापमान का सामना करना पड़ता है, जिसकी वज़े से नदियां, तालाब सूख जाते हैं, और सचाइना होने की वज़े से खेत भी बंजर हो जाते हैं, सूरी की गर्मी का यह प्रकोप देख कर लगता है कि अंतरक्ष में भी उसका गर्म तापमान देखने को मिलता होगा, लेकिन विज्ञान की ठियोरी इसके बिलकुल बेपिरीद काम करती है, सूरी जितना गर्म ह स्पेस उतना ही ज्यादा ठंडा है, यानि सूरी की गर्मी और उसके तापमान का स्पेस पर कोई असर नहीं पड़ता, जिसके वज़े से वह हमेशा ठंडा रहता है, अंतरक्ष के इस खेल को समझने के लिए आपको गर्मी यानि की हीट और तापमान यानि की टेंपरेचर इन दो शब्दों की बीच के अंतर को समझना होगा, किसी वस्तु के अंदर जमा होनी वाली उर्जा को हीट कहा जाता है, जबकि उस उर्जा की गर्माहट या ठंडक को टेंपरेचर की मदद से माप जाता है, जब किसी वस्तु की हीट ज्यादा होती है, तो उसका टेंपरे शामिल है, कंडेक्शन के जरीए हीट तब ट्रांसफर होती है जब उसके पास कोई ठोसकंड मौजूद हो ठोसकंड जब हीट के संपर्क में आते हैं तो वो गर्म होने लगते हैं और एक दूसरी सी टकरा कर गर्म पार्टिकल्स के जरीए उश्मा फैलाते हैं वहीं convection प्रक्रिया के जरीए heat को transfer होने के लिए तरल पदार्थ और gas की जरूत होती है heat के कारड molecules उपर की तरफ उठते हैं और उर्जा को अपने साथ ले जाते हैं इस तरह convection के जरीए heat transfer होती है radiation एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें प्रकाश के रूप में heat एक जगह से दूसरी जगह transfer होती है वस्तू जितनी ज़्यादा गर्म होगी उससे निकलने वाला प्रकाश उतना ही ज़्यादा heat transfer करेगा और सूर्य radiation के जरीए heat transfer करने का सबसे अच्छा उधारण है सूर्य एतना गर्म फिर भी कैसे ठंडा रहता है स्पेस अब आप ये तो समझ गए कि heat को transfer होने के लिए तीन अलग-अलग प्रक्रियाओं से गुजरना पड़ता है जिसमें हमारा सूर्य radiation के जरीए अपनी गर्मी धर्ती तक भीशता है लेकिन स्पेस में सूर्य की इस radiation का असर क्यों नहीं पड़ता और स्पेस हमेशा ठंडा क्यों रहता है दरसल स्पेस में कोई कंड या अनु मौझूद ही नहीं है जिसके संपर्क में आकर heat अंत्रिक्ष में फैल सके स्पेस का कोई छोर नहीं है और नहीं कोई सीमा ये इतना विशाल और वैक्यूम से भरा हुआ है कि heat को ट्रांसफर होने के लिए कोई पदार्थ ही नहीं मिलता इसका सीधा मतलब ये है कि स्पेस में कंडेक्शन और कंवेक्शन प्रक्रिया के जरिए heat ट्रांसफर होना ना मुम्किन है हाला कि radiation के जरिए ये काम संभव हो सकता है सूरी की किर्णे जब radiation के जरिए स्पेस में ट्रैवल करती है तो उसे heat को अवशोशित करने के लिए कोई अनू या कर नहीं होता है ऐसे में जब सूरी की किर्णे किसी चट्टान पर पड़ती है तो तापमान 100 डिग्री सेल्सिस के ऊपर जाते ही उसके चारों तरफ एक घेरा बन जाता है इस घेरी की वज़े से उस चट्टान में और ज्यादा heat अवशोशित नहीं हो पाती परिणाम सरूप space का तापमान अपने स्तर पर ठंडा ही रहता है रेडियेशन की हीट से गर्म होने वाली चट्टानों का तापमान लंबी समय तक एक जैसा बना रहता है लेकिन वो चट्टाने space के तापमान को प्रभावित नहीं कर पाती इसलिए space में गर्म चीज़ गर्म और ठंडी चीज़ हमेशा ठंडी तापमान पर बनी रहती है हलांकि जब सूर्य की रेडियेशन त्रथवी के वाईमंडल में प्रवेश करती है तो वहां धेर सारी मात्रा में मौजूद मैटर हीट के संपर्क में आता है जिसकी वज़े से धर्ती वासियों को सूर्य की रेडियेशन गर्मी के रूप में महसूस होती है अब तो आप समझी गए होंगे कि आखरी space इतना ठंडा क्यों रहता है जबकि वहां मौजूद सूर्य भीहद गर्म है यकीनन विज्ञान और ब्रह्मांड की ये रचना इंसान की सूच से परे है तभी तो स्पेस में सूर्य के होने के बावजुद भी वहां का तापमान ठंडा है जबकि धर्ती 150 मिलियन किलोमीटर की दूरी पर जला देनी वाली गर्मी का एसास करती है वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें साथी चैनल को भी सब्सक्राइब करें जहें दोस्तो